Welcome to D J cakes and vlogs. आज हम बहुत ही trending जो चल रहा है comic cake वो देखने वाले हैं। मैंने एकदम नए कलर्स लिए हैं और एकदम सिंपल ट्रिक और टिप्स से आपको बताने वाली हूँ। ये पूरा वीडियो बहुत इन्फॉर्मेशनल होने वाला है, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये छः इंच के टिन में मैंने चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है 200 ग्राम और उसको बेक करके लिया हुआ है और उसके थ्री इक्वल लेयर्स हमको ऐसे बना के लेने हैं। और सबसे पहले बोर्ड को जो है हमने क्रीम लगा के शुगर सिरप से इसको मैंने सोक किया हुआ है और उसके बाद में जो है हमको आइसिंग करके लेनी है। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं पाइपिंग बैग से ही करूँ। तो देखिए इधर मैंने स्ट्रॉबेरी क्रश और थोड़ा सा जो है चॉकलेट कंपाउंड दोनों को एक साथ मिक्स करके जो है कोट करके ले रही हूँ और उसके बाद में साइड लॉक करके लेनी है। उससे हमारे Cake को हाइट बहुत अच्छी आती है। रिपीट प्रोसीजर करना है हमको, क्रीम लगानी है, उसके ऊपर स्ट्रॉबेरी क्रश और थोड़ा सा डार्क कंपाउंड डाल के अच्छे से मिक्स कीजिए। chocolate cake को बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ऐसा हम मिक्स करके बनाते हैं तो। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है अब थर्ड लेयर भी लगा लिए। थोड़ा सा मेरा स्पंज बेक हुआ था बट कोई बात नहीं, हम जब उसको सोक करते हैं और क्रम कोट करके फ्रिज में सेट होने रख देंगे तो वो हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से जो है मैंने आपको प्रॉपर वे से दिखा दिया। कोई कारण से आपका Cake बेक भी आ, मतलब टूट भी गया तो आप क्या कर सकते। तो देखिए मैंने थोड़ा सा फ्लोरोसेंट येलो कलर लिया हुआ है और थोड़ा डार्क ऐसे इसको मैंने लगा के लिया हुआ है। देखिए अब वो लगाने की प्रोसीजर मैं पाइपिंग बैग से ही लगा तो इसलिए थोड़ा सा स्किप किया क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा था। और अभी हम जो है साइड को अच्छे से क्लीन करके लेंगे। स्टील स्क्रैपर से ही मैं कोट करती हूँ, आप चाहे उस तरीके से कर सकते हैं। देखिए अब हम टॉप को भी अच्छे से प्लेन कर लेंगे। बहुत सिंपल और वाइब्रेंट ऐसा ही हमारा Cake दिखता है और देखने में एकदम कॉमिक जैसे लगता है। अभी ये देखिए मैंने क्रीम में ये टर्कॉइज कलर है और टर्कॉइज कलर का जो अपना क्रीम हम फेंट के लेते हैं उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला हुआ है और उसको ऐसे अच्छे से मिक्स करके देखिए थोड़ा फ्लोई कंसिस्टेंसी का होगा, इतने तक मैंने इसको रखा हुआ है। एकदम पानी नहीं डालना है, एकदम थोड़ा सा ही पानी डाल डाल के मैंने उसको ऐसे थोड़ा लूज़ कर लिया है ताकि ये ऐसे उसका स्ट्रक्चर आए। एकदम पानी नहीं डालना, मैं रिपीट कर रही हूँ। और देखिए ऐसे ड्रॉपलेट जैसे हम डालते हैं वैसे मैंने ये डाल के लिया हुआ है।
अगर आप पानी नहीं डालना चाहते हो तो आप जब क्रीम विप करते हो तो फुल मत विप कीजिए, थोड़ा मतलब रेडी होने से थोड़ा मतलब seventy five percent whip cream ready हो जाएगी, उसके वक्त आप निकाल लोगे तो भी ऐसा टेक्सचर मिलेगा। और देखिए मैं स्पैचुला की मदद से जो है उसमें ड्रॉपलेट्स जैसे फील टेक्सचर दे रही हूँ, वेव्स जैसे क्रिएट कर रही हूँ, क्योंकि वो क्रीम थोड़ी सी लूज़ थी, इसके वजह से वो प्रॉपर शेप नहीं आ रहा था। और इसको देखिए ऐसा स्पाइक्स शेप ला रही हूँ क्योंकि मुझे ये comic cake टाइप बनाना है, मतलब उसमें आ, क्या कहते हैं आर्टिफिशियल Cake मेरा लगना चाहिए, इसके लिए मैं ऐसा थोड़ा सा इसको टेक्सचर इफेक्ट दे रही हूँ। और बिलीव नहीं करेंगे, बहुत ही अच्छा बनता है, मेरे कस्टमर को तो बहुत पसंद आया। और रिपीट मुझे इसकी ऑर्डर आई है, मैं अगला Cake भी आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि वो किस तरीके से मैंने बनाया है। तो देखिए इस तरीके से जो है हमको वेव्स का शेप देना है। मैं आपको डिटेल में इसके लिए दिखा रही हूँ स्लो मोशन में, ताकि आपको पता चले अगर आपकी वेव्स नेचुरल वे से ड्रॉप्स नहीं आ रहे हैं तो जस्ट ऐसे स्पैचुला की मदद से भी आप ऐसे वेव क्रिएट कर सकते हो। है कि नहीं? एकदम सिंपल तरीका, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बताने की कोशिश करती हूँ। तो देखिए अब हम जो है सबसे पहले बॉर्डर को करेंगे। बॉर्डर्स में भी देखिए मैंने पाइपिंग बैग में येलो कलर ही भरा है और जस्ट ऐसे हम ये ड्रॉपलेट्स टाइप डाल के जाएंगे, बट ये भी पूरा नहीं हुआ, इसको भी हम थोड़ा टेक्सचर इफेक्ट देने वाले हैं, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिए। बहुत सुंदर दिखता है। और कलर्स अभी जो trending में चल रहे हैं, पिंक विथ ब्लू कॉम्बिनेशन का चल रहा है, तो मैंने सोचा कुछ नया करे, इसके लिए मैंने येलो विथ ये टर्कॉइज कलर लिया हुआ है। तो देखिए ऐसे मैं स्पैचुला से जो मैंने वो ड्रॉपलेट्स डाले थे जस्ट उसको ब्रेक करते हुए जा रही हूँ। बहुत सुंदर ऐसा पेटल का फॉर्म आता है। हमको ये comic cake बनाना है। comic cake का मतलब ही इटसेल्फ है कि ये Cake ऐसा लगेगा जैसे खिलौने में का Cake है। तो देखिए ऐसे हमने पेटल्स डाले हुए हैं और मैंने पाइपिंग बैग में जो है चॉकलेट ग्लेज लिया हुआ है। उसके पहले हम जो है थोड़ा स्प्रे कर लेंगे, मुझे थोड़ा शाइन चाहिए था Cake में, इसलिए मैं ये सिल्वर स्प्रे करके ले रही हूँ Cake पे। देखिए उसकी वजह से जो ग्लॉसीनेस आता है वो और ज़्यादा हमारे इस comic cake को मतलब आर्टिस्टिक दिखा रहा है। तो देखिए इस तरीके से मैंने चॉकलेट ग्लेज लिया हुआ है। चॉकलेट ग्लेज लेने का प्राइम रीज़न ये है कि जब हम ऐसे कर्व्स पे काम करते हैं तो वो नीचे फॉल नहीं होगा, बहुत कम चांसेस रहते नीचे फॉल होने के। तो देखिए इस तरीके से ऊपर भी मैंने जस्ट ऐसे लाइंस बना के ले रही हूँ, फुल सीधी सीधी लाइंस नहीं बनानी है, रैंडम लाइंस बनानी है आपको। बाकी क्रिएटिविटी आपकी है, आप चाहे वैसे बना सकते हो।
तो देखिए इस तरीके से जो है हमने जो बॉर्डर था उसको भी कवर करके लिया हुआ है ताकि अभी हमारी बॉर्डर भी एकदम एनहांस होके आ रही है, लुक उसका दिख रहा है। बहुत सुंदर ऐसा हमारा ये comic cake लग रहा था। कस्टमर का रात को ही मेरे पास रिव्यू आया कि द cake वॉज डिलीशियस और देखने में तो लाजवाब था Cake. तो देखिए सेम वे जैसे ऊपर का क्रीम का बॉर्डर था, मैंने परफेक्ट राउंड नहीं लिया, जैसा टेढ़ा मेढ़ा है वैसा ही लिया हुआ है। और अभी ये मैंने टू डी नोज़ल लिया हुआ है और उससे देखिए ऐसे जस्ट हमको ट्विस्ट डाल के लेने। इसमें भी आपको कोई प्रोफेशनलिटी दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको नोज़ल को ऐसे ट्विस्ट करना है। और देखिए ये हमारी डिज़ाइन तैयार हो जाती है। हमको ये Cake के लिए ऐसा ही डिज़ाइन बनाना है, रैंडम डिज़ाइन बनाना है, बहुत ज़्यादा आपको इसमें प्रोफेशनल लुक नहीं दिखाना है। कोई भी आसानी से करे, बट ये Cake बनाने में बहुत मेहनत लगती है। देखने में जितना लग सिंपल लगता है उतना ये करते वक्त आपको केयर लेनी पड़ती है, क्योंकि इसकी जो क्रीम रहती है ये थोड़ी लूज़ कंसिस्टेंसी की रहती है और लूज़ कंसिस्टेंसी की के, के क्रीम को जो है थोड़ा हैंडलिंग अच्छे से करना पड़ता है। तो देखिए ऊपर के जो मैंने रोजेट्स बनाए हुए थे उसके ऊपर भी ऐसे हम थोड़ा थोड़ा रैंडमली चॉकलेट ग्लेज डाल के लेंगे ताकि वो और ज़्यादा एनहांस हो। और जो इस Cake का सबसे प्राइम चीज़ है वो है ये चेरीज़। चेरीज़ के वजह से हमारा Cake एकदम परफेक्ट comic cake बनेगा और एकदम जैसे खिलौने में cakes दिखते हैं वैसा ही दिखेगा और रियली बहुत ही सुंदर कॉम्बिनेशन है। अगर आपने कभी ट्राई नहीं किया होगा तो मैं ज़रूर कहूँगी कि ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि ये जो मैंने एक्सपेरिमेंट की है comic cake की, ये कैसी लगी, अच्छी लगी होगी तो ज़रूर बताइए। और अगर मेरे चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ में, तब तक देखते रहिए D J cakes and vlogs. Thank you.